स्वागत है आप सबका फिर से मेरे चैनल पर, जिसका नाम है T A G Tally account G S T. दोस्तों, टेली सॉल्यूशन द्वारा अतिशीघ्र Tally Prime सॉफ्टवेयर का न्यू वर्जन 4.0 रिलीज किया जाने वाला है, लेकिन उससे पहले टेली सॉल्यूशन ने सभी के लिए Tally Prime सॉफ्टवेयर का न्यू वर्जन 4.0 का Beta Version आपके लिए उपलब्ध करा दिया है। आप चाहें तो Tally Prime सॉफ्टवेयर का 4.0 Beta Version Download कर सकते हैं फ्री में, और डाउनलोड करने के बाद उसमें जो फीचर्स हैं उनको आप देख सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, उनके अभ्यस्त हो सकते हैं, जिससे कि आगे जब Tally Prime सॉफ्टवेयर का न्यू वर्जन 4.0 जब रिलीज हो जाएगा तो आप उसमें बेहद आसानी के साथ कार्य कर पाएंगे, क्योंकि आप पहले से ही कार्य करने के अभ्यस्त हो चुके होंगे। तो चलिए जानते हैं कि Tally Prime सॉफ्टवेयर का 4.0 Beta Version आपको किस तरह से डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है और उसको रन कराना है। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपका कोई भी ब्राउजर है उसको आप ओपन करके रखिए इस तरह से, और ओपन करने के बाद यहाँ आपको सर्च करना है डाउनलोड Tally Prime 4.0 बेटा, है ना, और ये आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए। और टाइप करने के बाद जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आपके सामने सर्च रिजल्ट में सबसे पहले आ जाएगा यहाँ पर लिखा हुआ डाउनलोड Tally Prime 4.0 बेटा, इस पर कर दीजिए क्लिक। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आप टेली सॉल्यूशन की साइट पर आ जाएंगे और यहाँ पर Tally Prime सॉफ्टवेयर का 4.0 जो नॉर्मल Beta Version है वो भी आपके लिए उपलब्ध रहेगा और एडिट लॉग वाला जो Beta Version है वो भी आपके लिए उपलब्ध रहेगा। तो जिसको भी आप डाउनलोड करना चाहते हैं डाउनलोड पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ Tally Prime सॉफ्टवेयर का 4.0 Beta Version जो नॉर्मल है उसको किस तरह से आपको डाउनलोड करना है। इसी तरह से आप एडिट लॉग को भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर डाउनलोड लिखा हुआ बटन है, इस पर कर दीजिए आप क्लिक। जैसे ही आप डाउनलोड लिखे हुए बटन है उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इसका जो सेटअप है वो इस जगह पर डाउनलोड होने लगेगा। जैसे कि देखिए यहाँ पर ये सेटअप है, ये डाउनलोड हो रहा है और जैसे ही ये सेटअप डाउनलोड हो जाएगा इसके बाद हम इसको इंस्टॉल करेंगे और इंस्टॉल करने के बाद टेली हमारे लिए रन करने लगेगा 4.0 Beta Version. और हम क्या करेंगे, उस Beta Version को देखेंगे, उसमें जो जो भी फीचर्स हैं उन फीचर्स को जानेंगे और उन फीचर्स को यूज़ करेंगे, है ना। यूज़ करने के बाद फिर क्या होगा, जब Tally Prime सॉफ्टवेयर का 4.0 वर्जन रिलीज हो जाएगा तो हम उसमें बेहद आसानी के साथ कार्य कर पाएंगे। तो अभी हमारा जो ये सेटअप है, ये सेटअप यहाँ से इस तरह से डाउनलोड हो रहा है। जैसे ही डाउनलोड हो जाएगा इसके आगे की जो प्रोसेस है वो मैं आपको बताऊंगा, है ना। उस प्रोसेस को अपनाकर आप Tally Prime सॉफ्टवेयर का 4.0 Beta Version बेहद आसानी के साथ इंस्टॉल करा पाएंगे। तो ये सेटअप हमारा डाउनलोड हो गया। अब हम चलते हैं डाउनलोड्स में, है ना। तो डाउनलोड्स में आ जाएंगे तो यहाँ पर हम आएंगे डाउनलोड्स में, और डाउनलोड्स में आने के बाद ये सेटअप है हमारे सामने इस तरह से आ गया है। अब इसको क्या करना है, आपको इंस्टॉल करना है, तो इस पर डबल क्लिक कर दीजिए। जैसे आप डबल क्लिक करेंगे आपके सामने स्क्रीन इस तरह से अपीयर होगी और यहाँ पर यस और नो लिखा हुआ बटन मिलेगा। यस के बटन पर आपको क्लिक कर देना है।
जैसे आप यस के बटन पर क्लिक करेंगे आपकी प्रोसेस प्रारंभ हो जाएगी और प्रोसेस इस तरह से आपके सामने आएगी, है ना। अब यहाँ पर क्या करना है, अगर आपको Tally Prime सॉफ्टवेयर का जो 4.0 Beta Version है इसका अलग से आपको इंस्टॉल करना है तो यहाँ पर आप इंस्टॉल नाउ लिखा हुआ मिलेगा आपको, है ना, इंस्टॉल न्यू। तो इंस्टॉल न्यू जो लिखा हुआ है उसको सिलेक्ट कीजिए और इस जगह पर एंटर प्रेस कर दीजिए। आपके सामने स्क्रीन इस तरह से आप अपीयर होगी। यहाँ पर इंस्टॉल एप्लीकेशन है और इस जगह पर इंस्टॉल आपको करना है, तो इंस्टॉल लिखे हुए बटन पर क्लिक कर दीजिए। अब ये आपका जो सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल होने लगेगा और इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पर आपको इस तरह से लिखा हुआ मिलेगा इंस्टॉलेशन सक्सेसफुल, है ना। तो यहाँ पर स्टार्ट करना है तो स्टार्ट Tally Prime इस पर कर दीजिए क्लिक। अब Tally Prime सॉफ्टवेयर का जो 4.0 Beta Version है वो हमने इंस्टॉल कर लिया है, है ना, और ये अब रन करने लगा है ना। अब इसको आप यहाँ पर इस जगह पर आ जाएंगे और यहाँ पर आपको ओपन करना है। तो यहाँ पर मैंने एजुकेशनल वर्जन यूज़ कर रहा हूँ, तो continue in continue in educational mode को सिलेक्ट करके मैंने एंटर प्रेस कर दिया। तो ये देखिए अब हमारे सामने ये 4.0 वर्जन का Beta Version जो है वो डाउनलोड हो चुका है। अब यहाँ पर कोई भी कंपनी हम ओपन कर लेते हैं। आपको देखना है कि Tally Prime सॉफ्टवेयर का 4.0 Beta Version Download हुआ है, तो यहाँ पर हेल्प लिखा हुआ बटन मिलेगा। हेल्प लिखे हुए बटन पर क्लिक कर दीजिए या F1 press करिए कीबोर्ड से। तो हेल्प लिखे हुए बटन पर मैंने कर दिया क्लिक। अब आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा अबाउट। अबाउट को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कर दीजिए। जैसे आप अबाउट को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करेंगे आपके सामने स्क्रीन इस तरह से अपीयर हो जाएगी और यहाँ पर देखेंगे तो एप्लीकेशन के नीचे रिलीज में आपको दिखाई दे जाएगा कि रिलीज के सामने आपको दिखाई देगा 4.0 बेटा लेटेस्ट वर्जन। तो 4.0 जो Beta Version था उसको हम यहाँ पर डाउनलोड कर चुके हैं और यहाँ पर जो भी फीचर्स हैं उन सारे फीचर्स को आप देख सकते हैं, उनको यूज़ कर सकते हैं और यूज़ करने के बाद उन सारे फीचर्स से आप अभ्यस्त हो सकते हैं, जिससे कि आगे Tally Prime सॉफ्टवेयर का 4.0 वर्जन रिलीज होगा तो आप बेहद आसानी से उसमें कार्य कर पाएंगे। तो मैं समझता हूँ आज का जो टॉपिक था वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद। सही है, हैं? अभी हमने कर तो दो, हाँ पहले हमने कर दो तो पता नहीं क्या फिर एक बार।